प्रधान मंत्री जी ने एक संदेश दिया था बेटी बचा लेकिन क्या आपको लगता है कि हमारी देश की बेटी जो है बच रही है उठो द्रोपदी सस्र उठा अब लगता है कि कल युग में भी द्रोपदी को स्रस्त उठाना ही पड़ेगा क्योंकि कल तक केवल अन्धा राजा अब गुंगा बहरा भी है होट सी दिये है जनता के कानों पर भी पहरा है नमस्कार शिटी पोश्ट में आपका स्वागत है आपके साथ मैं में दुला देशकी रजधानी दिली से रेप की एक ऐसी घटना सामने आई है जिसे जान कर आपका मन अक्रोज से भर जाएगा जिहां नौ साल की एक बच्ची का नहीं सिर्फ रेप किया गया है बलकि उसकी हत्या भी कर दी गई है साथी उसका जवरन अंतिम संसकार भी कर दिया गया है वहीं इस मामले में पुलिश ने एक पुजारी को हिरासत में लिया है दिली पुलिश ने दिली कैंड के पास एक गाउं समसान में नौ साल की बच्ची के साथ बलकार करने और उसकी हत्याग करने और उसके बाद सौव को अंतिम संसकार करने के अरोप में चार लोगों को गिरफता किया है वहीं एक पुजारी सही चार अरोपित ने कथी तोर पर लड़ती के सौव को उसके माता पिता की सहमती के बिना पुलिस को सुचित किये बिना अंतिम संसकार कर दिया है वहीं पिड़ता की मा को बताया कि बची की मौत बिजली के करेंचे हुई है मामला तब सामने आया जब डविवार की रात पिड़ित परिवार ने अस्थानिय लोगों के साथ गिरोध परदर्शन किया वहीं पिड़िता की मा को बताया कि बची की मौत बिजली के परेंचे हुई है उन्होंने लड़की के परिवार वालों से यहां तक कह दिया है कि अगर मामला पिड़िस तक पहुंचता है तो सौ को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया जाएगा और डॉक्टर इसके महतपूर्ण अंगों को निकाल कर बेच देंगे वहीं इस मामले पर तेजस्वी यादों का बड़ा बयान सामने आया है जिहां दिली में एक नववर्षिय मासूम बच्ची को बेरहमी से गैंगरेप कर उसे दरिंदों ने जला दिया है दिली में कहीं आक्रोस नहीं है क्योंकि बच्ची गरीब और दलित वर्ग से है वहीं जातिवादियों को चाहें वो मीडिया से हो, सासन प्रसासन से हो झाल